नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rural Startup YouTube चैनल पर। दोस्तों काफ़ी लेट हो गए इस बार वीडियो डालने में। आ, सभी दोस्त को मेरा बहुत बहुत थैंक यू क्योंकि हमारा परिवार जो है वो काफ़ी बढ़ रहा है और बहुत सारे लोग जुड़ते जा रहे हैं, सब्सक्राइबर जुड़ते जा रहे हैं। हम जो है लगभग चौबीस से पच्चीस हज़ार सब्सक्राइबर हो गए हैं, हमारा परिवार और बढ़ रहा है। और दोस्तों और भी सभी लोगों को जोड़ें ताकि अच्छी जानकारी आप तक पहुँचे। दोस्तों आज हम जो है बात करने वाले हैं रोटावेटर फाइनेंस स्कीम की। ये एक ऐसा विषय है हमारे किसानों का, हमारे युवा किसानों के बीच में कि रोटावेटर जो है वो बहुत ही अच्छा सामान है और अभी वर्तमान की खेती में ये बहुत उपयोगी सामान जो है, बहुत उपयोगी वस्तु है। ये बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है जिससे कि हमारा काम जल्दी होता है और कम टाइम में ज़्यादा काम हो जाता है दोस्तों। तो ये रोटावेटर ये अच्छी ये चीज़ है। तो इसमें चूँकि कम किसान को जो है कम पैसे में सामान ये लाना रहता है, तो उसमें बहुत सारी बैंकों ने इसमें फाइनेंस की स्कीम लेके आया है। उसी की जानकारी लेकर के हम आपके साथ हैं दोस्तों। तो रिक्वेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को जो अभी तक नहीं सब्सक्राइब कर पाए हैं दोस्तों। देखते हैं कैसी स्कीम है। इसमें मुख्य बिंदु जो हम जो पॉइंट है हम कवर करने वाले हैं, इसमें लोन कितना होगा, ब्याज क्या लगेगा, किस्त कितनी आएगी, कौन सा बैंक करेगा, पेपर क्या लगेंगे, ये सारी सारे के सारे पॉइंट जो है हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, जो कि जनरल क्वेश्चन होते हैं सभी लोगों के कि इसमें ये किस किस प्रकार से होगा दोस्तों। सबसे पहले हम देख रहे हैं इसमें लोन कितना होगा। तो रोटावेटर की जो कीमत है वो लगभग हम एक लाख रुपए मान के चलते हैं कि रोटावेटर की कीमत वो अस्सी हज़ार, नब्बे हज़ार, एक लाख, एक लाख दस हज़ार, एक लाख पंद्रह हज़ार तक हो सकता है। तो इसमें हम एवरेज एक लाख रुपए लगभग मान के चलते हैं। यदि उसका जो बैंक है वो पिचहत्तर से अस्सी परसेंट तक जो है लोन इसमें करता है, मतलब जो कीमत का seventy five to eighty percent तक लोन वो कर देता है। तो इस हिसाब से हम देखेंगे एक लाख के रोटावेटर पे पिचहत्तर हज़ार से अस्सी हज़ार तक का लोन हमारा हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद में ब्याज क्या लगेगा? ब्याज लगभग एक परसेंट मासिक लगता है, मतलब जो कि बारह परसेंट वार्षिक होता है। एक रुपये सैकड़ा जो अपन जनरल गाँव की भाषा में बोल देते हैं, तो वो उसका यदि टोटल वार्षिक हम जोड़ेंगे पूरे ईयर का तो वो ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट रहेगा दोस्तों। और उसको सिंपल भाषा में हम देखना चाहें तो एक लाख का यदि मान लो हमारा कोई लोन है और उस पर ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट है तो वो साल में जो है बारह हज़ार रुपये उसमें लगने वाला है दोस्तों। अब किस्त कितनी आएगी यदि रोटावेटर फाइनेंस के लिए हम जाते हैं और यदि हम अस्सी हज़ार रुपये का ही फाइनेंस लेते हैं तो उसमें किस्त कितनी आना चाहिए? तो एक बहुत ही सरल भाषा में हम आपके सामने ये गणित बता रहे हैं कि एक वर्ष का कुल ब्याज जो है वो यदि अस्सी हज़ार रुपये फाइनेंस हमने लिया है और ट्वेल्व परसेंट जो है उसका इंटरेस्ट रेट है, तो एक वर्ष का ए पूरे ईयर का जो है नौ हज़ार छः सौ रुपये उसमें ब्याज लगेगा दोस्तों।
अब यदि अस्सी हज़ार प्लस नौ हज़ार छः सौ दोनों को प्लस कर देंगे तो नवासी हज़ार छः सौ, और ये सारे नवासी हज़ार छः सौ को जो है हम पूरी ट्वेल्व जो अपनी महीने हैं उसमें डिवाइड कर देंगे, मतलब वो किस्त का अमाउंट आ जाएगा, वो होगा सात हज़ार चार सौ छाछठ रुपये। तो ये मासिक किस्त लगभग सात हज़ार चार सौ छियासठ की हो गई। उसके बाद अब इसमें जो है एक्स्ट्रा चीज़ है वो है प्रोसेसिंग फ़ीस और डॉक्यूमेंट चार्ज के नाम पे भी बैंक जो है इसमें कुछ पैसा चार्ज करता है। तो यदि उसको भी इसके अंदर दोस्तों ऐड कर देंगे तो ये साढ़े सात हज़ार के आसपास, मतलब सात हज़ार पाँच सौ के आसपास की किस्त जो है इसमें पहुंच जाएगी। और ये अप्रोक्सीमेट गणित मैंने बताया है एक एग्जांपल लेकर के, ये बैंक के अंदर कम से कम और ज़्यादा हो सकता है, थोड़ा बहुत कम भी हो सकती है किस्त इससे और थोड़ी बहुत ज़्यादा भी इससे किस्त हो सकती है दोस्तों। ये एक अपन ने एग्जाम्पल बताया। अब कौन सा बैंक करेगा, तो इसमें Axis bank, IDFC bank, IDFC first bank जो है, टीवीएस क्रेडिट, जो मेरे नॉलेज में है कि ये बैंक जो है इसमें फाइनेंस करते हैं। एक सफल करके जो है बैंक है जो जैन इरिगेशन का खुद का वो वो है, वो भी जो है इम्प्लीमेंट फाइनेंस इसमें करता है। और भी बहुत सारे प्राइवेट बैंक जो है इसमें एग्रीकल्चर के इम्प्लीमेंट जो है वो फाइनेंस करते हैं। उसके अलावा जो सभी सरकारी बैंक, मतलब जो राष्ट्रीयकृत बैंक हैं जो भी आपके एरिया में हैं, वो तो इसको बहुत दिन पहले से वो करते आए हैं, क्योंकि इनके पास स्कीम है, लैंड डेवलपमेंट की स्कीम है, एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट की स्कीम है, तो ये तो बहुत दिनों से ही करते आए हैं और आज भी इसको करते हैं दोस्तों। तो बैंक की कोई परेशानी नहीं है, बैंक आपके पास उपलब्ध है। लेकिन प्राइवेट बैंक थोड़ा सा फास्ट काम करते हैं, तो उसमें प्राइवेट बैंक के भी अपने पास दो तीन ऑप्शन ऊपर दिए हुए हैं। अब अगली बात आती है पेपर क्या लगेंगे दोस्तों, इसमें कौन से ऐसे पेपर हैं जो लगेंगे। तो ज़मीन के पेपर इसमें मेन है, चूँकि रोटावेटर ज़मीन में ही चलने वाला सामान है, तो इसमें ज़मीन के पेपर जैसे खसरा नकल, खसरा खतौनी जिसको या बी वन पी टू बोलते हैं अपन, वो लैंड बुक, लैंड बुक मतलब उसकी, उसका जो ऋण पुस्तिका, उसकी जो ज़मीन की पासबुक अपने पास रहती है, वो ट्रैक्टर का रजिस्ट्रेशन इसमें चाहिए, क्योंकि जो रोटावेटर है वो ट्रैक्टर से ही चलेगा, तो ट्रैक्टर का रजिस्ट्रेशन आपके नाम होना चाहिए, जिसके नाम पे हम एप्लीकेशन कर रहे हैं उसी के नाम पे ट्रैक्टर का आरसी चाहिए। Aadhaar card, voter ID card जो कि जनरल केवाईसी बैंक में लगता है वो सब चाहिए, और बैंक का पासबुक और चेक। चेक जो है वो कोई बैंक आपको रिक्वायरमेंट कर सकता है, कोई नहीं भी कर सकता है। तो ये जो है ये कंप्लीट पेपर इसमें है दोस्तों। तो ये एक पूरी जानकारी थी फाइनेंस की, बहुत ही सरल भाषा में। आप जो है बैंक को अप्रोच करके इसका फ़ायदा ले सकते हैं दोस्तों। Thank you very much, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।